आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि बच्चेदानी में सूजन आने के क्या-क्या कारण होते हैं और सूजन आने के बाद में आपको क्या लक्षण दिख सकते हैं, इसको कैसे ठीक करें, इसी के बारे में वीडियो में डिटेल में जानेंगे, तो वीडियो को पूरा देखें। जब भी एक महिला को बच्चेदानी में सूजन आ जाती है तो उसके बहुत सारे कारण होते हैं। सबसे पहला कारण होता है कि आप या तो कई दिनों से कोई हार्मोनल पिल ले रही है या फिर आपको अदर कोई डिजीज़ चल रही है जिसका बहुत ज़्यादा हेवी डोज आपको दिया जा रहा है, तो हो सकता है कि उसके कारण भी आपको Uterus में यानी कि बच्चेदानी में सूजन हो सकती है। इसके बाद में जैसे आपने पहले कभी भी कोई एक्सरसाइज नहीं की, पर आप धीरे-धीरे एक्सरसाइज शुरू की और अब जाके आप कुछ समय के बाद में बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज कर रहे हैं या हेवी एक्सरसाइज आप कर रहे हैं, तो उसके कारण भी कई बार बच्चेदानी में सूजन आ जाती है। इसके बाद में हो सकता है कि आपको ल्यूकोरिया की प्रॉब्लम हो, यानी कि वाइट डिस्चार्ज। महिलाओं को एक धात या सफ़ेद पानी की प्रॉब्लम सबसे कॉमन होती है। कई महिलाओं को बहुत ज़्यादा सफ़ेद पानी जाता है। महिलाएं कंप्लेंट करती है कि मैडम इतना सफ़ेद पानी जाता है कि कभी-कभी तो हमारी पेंटी गीली हो जाती है या कभी-कभी ऐसा लगता है कि मेरा पीरियड्स आ गया और जाकर के देखते हैं तो वो वाइट डिस्चार्ज होता है और वो बहुत एकदम अजीब सा आ रहा है, बदबू मार रहा है। तो ये लक्षण भी आपको संकेत देते हैं कि हो सकता है आपकी बच्चेदानी में अंदरूनी सूजन आ रही हो, जिसके कारण सफ़ेद पानी जो आ रहा है उसकी फ्रिक्वेंसी बढ़ रही है। इसके बाद में कई बार दही जैसा गाढ़ा सफ़ेद पानी आता है, तो ये भी एक इन्फेक्शन होता है और ये भी सीधा-सीधा संकेत देता है कि कहीं आपकी बच्चेदानी में सूजन तो नहीं आ रही है। इसके बाद में कई महिलाएं बहुत ज़्यादा सेक्सुअली एक्टिव होती है, तो उस कारण भी बहुत ज़्यादा सेक्स करने से भी या अलग-अलग लोगों के साथ संबंध बनाने से भी ये इन्फेक्शन होता है, जिसके कारण बच्चादानी में सूजन आ जाती है। और कई बार ज़रूरत से ज़्यादा खाना खाना ठूस-ठूस करके, तो उसके कारण भी पूरी बॉडी के ऑर्गन्स में खिंचाव आता है और इंडाइजेशन की प्रॉब्लम होती है, जिसके कारण भी आपकी Uterus पे स्वेलिंग आ सकती है। इन कारण के अलावा भी और भी रीज़न रहते हैं, जैसे कि बार-बार मौसम चेंज होना। जब भी मौसम चेंज हो रहा, अगर आपकी इम्यूनिटी वीक है आप जैसे ही मौसम बदलता है और आप बीमार पड़ जाते हैं तो हो सकता है कि मौसम में चेंजेस के कारण भी आपकी बॉडी पे इफ़ेक्ट पड़ रहा हो। इसके अलावा भी कुछ इम्पोर्टेंट रीज़न रहते हैं, जैसे कि हो सकता है कि आपको कहीं अनवांटेड प्रेगनेंसी हो गई थी जिसको रिमूव करने के लिए आपने बहुत ज़्यादा दवाइयों का यूज़ कर लिया हो या फिर दवाई ने काम नहीं किया, उसके बाद में आपने डीएनसी करवा ली हो और डीएनसी में हो सकता है कि बहुत ज़्यादा Uterus में घाव बन गए या फिर एंडोमेट्रियम की लाइनिंग बहुत ज़्यादा क्यूरेट कर दी गई हो, या फिर हो सकता है कि इंस्ट्रूमेंट के द्वारा कोई इन्फेक्शन Uterus में चला गया हो, जिसके कारण भी सूजन आने का एक कॉमन रीज़न देखा जाता है। इसके बाद में जैसे आपकी सिजेरियन डिलीवरी हुई हो या फिर नॉर्मल डिलीवरी भी हुई हो, उसमें कुछ खींचातानी हुई हो जिसके कारण भी बच्चेदानी पर सूजन रह जाती है। और कई बार ही महिलाएं बराबर परहेज नहीं करती है, जैसे चाहे आपकी डीएनसी हुई हो तो डीएनसी में तो बिल्कुल भी परहेज नहीं रखा जाता है। जैसे कि महिलाएं बहुत जल्दी फिर से सेक्सुअली एक्टिव हो जाती है और खटाई का बहुत बादी वाली जो चीज़ें रहती है उनका परहेज नहीं करती है महिलाएं, तो इनके कारण भी बादी वाली चीज़ें मीन्स जो हमारी बॉडी को फुला देती है, मोटा कर देती है, जैसे बैंगन, भिंडी, मक्के की रोटी, ऐसी बहुत सारी चीज़ें होती है जो हमारी बॉडी में पेन भी लाती है और बॉडी को फुलाती भी है। तो इन चीज़ों से हमको परहेज रखना चाहिए। साथ ही में जो विटामिन सी वाले प्रोडक्ट रहते हैं, खट्टी चीज़ें, उनसे भी आपको परहेज रखना चाहिए। जैसे कि अगर आपको छोटी मोटी सर्जरी भी हुई है तब भी आपको परहेज रखना चाहिए। तो ये कुछ कारण थे जिसकी वजह से आपको बच्चेदानी में सूजन आ सकती है। अब हम बात करते हैं कि बच्चेदानी में सूजन आने के बाद आपको क्या-क्या लक्षण देखने को मिल सकता है। तो जैसे सबसे पहला जो लक्षण होता है हमारा, जैसे पेट के निचले हिस्से में बार-बार दर्द होना, कमर में दर्द रहना। इसके बाद में जब भी आप फ्रेश होने के लिए जाते हैं तो हो सकता है कि आपको आ, पोटी करते समय भी दर्द हो, यूरिन करते समय दर्द हो, पेट के निचले हिस्से में भारी भारी सा फील होना, यानी कि हेवीनेस फील होना, पेट का जो निचला हिस्सा है वो थोड़ा उचक जाना या फूल जाना, मतलब पेट का जो निचला हिस्सा है वो थोड़ा अलग तरह से दिखना, या कभी-कभी महिला को ऐसा फील होता है कि मेरा पेट ऐसा निकला हुआ है जिससे मेरे को दो तीन महीने की प्रेगनेंसी हो, तो ये भी सीधा-सीधा एक संकेत देता है कि कहीं आपके बच्चेदानी में सूजन आ गई है।
इसके बाद में जो हमारी मसल्स रहती है, मसल्स पेन बना रहता है महिलाओं को, और पेट दर्द होना, इंडाइजेशन की यानी कि कब्ज की शिकायत होना, बार बार बुखार आना, इम्यूनिटी कमज़ोर पड़ जाना, यानी कि हमने अगर पानी भी चेंज हुआ हमारा, जैसे आज हम यहाँ आए, अगर हम कल, कल कहीं और चले गए और हमने नॉर्मल वाटर पी लिया तो हो सकता है कि आपको तुरंत सर्दी, जुकाम, खांसी ऐसी प्रॉब्लम हो। तो ये इम्यूनिटी वीक होने के कारण भी इन्फेक्शन बहुत जल्दी फैलता है। और बार बार पेशाब आना, यानी कि बार बार यूरिन पास करने की इच्छा होना, या जैसे हम यूरिन करने जाते हैं थोड़ी सी आती है, फिर आधा घंटा होता है, फिर हमको ऐसा लगता है कि ब्लैडर फुल हो गया, मुझे अभी खाली करना पड़ेगा। तो ये भी लक्षण होते हैं कि आपको कहीं बच्चेदानी में सूजन तो नहीं आ रही, जिसके कारण आपको लगातार ऐसा महसूस होता है कि मुझे बार बार यूरिन पास करनी पड़ेगी। इसके बाद में जो वाइट डिस्चार्ज आता है उसमें बहुत ज़्यादा इचिंग होना, इरिटेशन होना, खुजली चलना और थोड़ी जलन का एहसास होना। इसके बाद में जैसे आप लोग सेक्स करते हैं तो सेक्स के दौरान बहुत ज़्यादा पेन होना, ये कुछ नॉर्मल लक्षण होते हैं जो कि महिलाओं को दिख सकते हैं। इसके बाद में एक और लक्षण होता है कि जब आपके पीरियड्स आते हैं तो पीरियड के दौरान बहुत ज़्यादा पेट में दर्द होना, ऐंठन होना, ब्लीडिंग ज़्यादा होना, यानी कि हेवी पीरियड्स आना, पीरियड्स के दौरान ब्लड के क्लोट्स निकलना, ये भी एक सीधा सीधा हमें इंडिकेट करता है कि आपको कहीं एंडोमेट्रियोसिस तो नहीं हो गया। ठीक है, तो अब हम बात करें कि इसका हम कैसे पता लगा सकते हैं। तो इसके लिए पता लगाने की बहुत इजी मेथड होती है। जैसे कोई भी पेशेंट हमारे पास आता है तो हम पीवी करके देखते हैं, अगर पीवी करने में समझ में नहीं आता है तो फिर हम एक उनका टीवीएस यानी कि ट्रांसवेजाइनल अल्ट्रासाउंड करवा के देख लेते हैं, जिसमें कि ये क्लियर हो जाता है कि आपकी बच्चादानी पे सूजन है या नहीं है। इसके बाद में अगर हम उपचार के बारे में बात करें तो अगर आपको बहुत ज़्यादा सूजन आ रही है तो इसमें हम एंटीबायोटिक्स चलाते हैं, पेन किलर देते हैं और हार्मोनल टैबलेट देते हैं, जिससे कि आपके बच्चेदानी में जो सूजन आ रही है, दर्द हो रहा है, वो सब धीरे धीरे करके कंट्रोल हो जाए। और अगर आपको मामूली सी सूजन है तो उसके लिए आ, कुछ सिरप वगैरह भी रिकमेंड करते हैं, पर वो ऐसे नहीं कि कोई भी पेशेंट ने वीडियो देख करके कमेंट किया कि मैडम हमें तो सूजन आ रही है, आप हमें उपाय बताओ, तो ऐसे कोई भी पेशेंट का ट्रीटमेंट नहीं होता है। पेशेंट की सारी कंडीशन देखनी पड़ती है, उसके बाद में ही कोई भी डॉक्टर डिसाइड कर पाता है कि मुझे इनको कौन सी दवाई देना है और कितने समय के लिए देना है। इसके बाद में आप कुछ होम रेमेडी कर सकते हो, जैसे कि आप नीम की पत्तियों को पर डे खाइए, जिससे कि जितना भी इन्फेक्शन है, इन्फ्लामेशन है, यानी कि सूजन आ रही है, उसको वो ठीक करेगी। नीम की पत्तियां जो पाँच सात नीम की पत्तियों को आप बांट करके छोटी टैबलेट बना के मुंह में डाल के पानी पी जाओ, तो दो तीन महीने तक आपको इसको लेना है।
इसके बाद में आपको हल्दी वाला दूध सुबह शाम दिन में दो बार पीना है। जैसे आप एक गिलास दूध ले रहे हैं तो उसमें हाफ टी स्पून से भी कम वन फोर्थ टी स्पून आपको हल्दी पाउडर लेना है, टर्मरिक पाउडर, जो कि हमारे किचन में अवेलेबल रहता है। दोनों टाइम दूध में उबाल के उसको पीना है। इसके साथ में जब भी आपको ज़्यादा दर्द हो तो हॉट वाटर बैग से आपको सिकाई करना है। तो ये उपाय करके भी आप अपनी सूजन को ठीक कर सकते हैं। बाकी परहेज में खट्टी चीज़ें और बादी वाली चीज़ें आपको नहीं खाना चाहिए। धन्यवाद।